अगर आपका अभी तक आयुष्मान कार्ड बना हुआ नहीं है तो अब आप लोग ई श्रम कार्ड के पोर्टल के माध्यम से अपने आयुष्मान कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ई श्रम कार्ड का जो पोर्टल है उस पर आयुष्मान कार्ड अप्लाई करने का जो लिंक है उसे ऐड कर दिया गया है और उस पर क्लिक करके आप लोग एक न्यू आयुष्मान कार्ड के लिए ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आपका आयुष्मान कार्ड बन जाता है, इसके बाद ऑनलाइन ही आप लोग इसे डाउनलोड करके किसी भी हॉस्पिटल के माध्यम से पाँच लाख रुपए तक का सालाना इलाज मुफ्त में करवा सकते हैं।
सबसे पहले आपको गूगल को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है ई श्रम कार्ड। इतना टाइप करने के बाद सर्च करेंगे, पहले नंबर पर ही वेबसाइट आ जाएगी, तो आपको इसी वाली वेबसाइट पर एक बार क्लिक करना है और अब आप लोग ई श्रम कार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है रजिस्टर ऑन ई श्रम और नीचे आपको ऑप्शन मिल जाता है ऑलरेडी रजिस्टर लॉगिन, तो आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर करना है और इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे। सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है और इसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और इसके बाद कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा, जिसमें कि सबसे पहले अपने आधार नंबर को एंटर करना है। तीन ऑप्शन मिल जाएंगे आपको, ओटीपी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर भी एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है और ओटीपी को फिल करने के बाद वैलिडेट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। इस वाले बॉक्स पर आपको टिक नहीं लगाना है। अगर आप यहाँ पर टिक लगाएंगे तो आपका जो ई श्रम कार्ड है वह हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको अपडेट ई के वाई सी इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ई श्रम कार्ड के अंतर्गत जितनी भी न्यू स्कीम्स को ऐड किया गया है तो उनकी पूरी लिस्ट यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। तो जैसे कि हमें अपने ई श्रम कार्ड के माध्यम से आयुष्मान कार्ड के लिए अप्लाई करना है, यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है हेल्थ, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ऑप्शन देखने को मिल जाता है आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इसी का जस्ट सामने आपको अप्लाई का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर सिंपली से अप्लाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और अब आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे इस वाले पोर्टल पर, जहां पर लिखा हुआ है अब आयुष्मान कार्ड बनाना हुआ और भी आसान, जिसमें कि दो ऑप्शन मिलेंगे, बेनिफिशरी ऑपरेटर। यहां पर बेनिफिशरी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहां पर फिल करेंगे और अपने यहां पर मोबाइल नंबर को एंटर करना है। मोबाइल नंबर एंटर करके वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे, इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करके लॉगिन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। आपको सबसे पहले स्कीम में P M J A Y select रहने देना है। इसके बाद यहाँ से आप लोगों को अपने स्टेट का नाम सिलेक्ट कर लेना है।
Then इसके बाद में यहाँ से आपको सब स्कीम का नाम सिलेक्ट करना है। इसमें आप लोगों को P M J A Y select कर लेना है। अब आपको यहाँ से अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद सर्च बाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको आधार नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। यहाँ पर अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर करेंगे और इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद सर्च का ऑप्शन आ जाएगा, इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर अभी आप देख सकते हो आपकी फैमिली में जितने भी मेंबर्स होंगे सभी मेंबर्स की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। अब जिन भी लोगों के पहले से ही आयुष्मान कार्ड बने हुए होंगे तो सामने ही वेरीफाइड लिख के आ जाएगा और आप लोग यहीं से उनका आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जिन भी मेंबर्स का आयुष्मान कार्ड बना हुआ नहीं होगा तो उनका यहाँ पर अनआइडेंटिफाइड लिख के आ जाएगा और नोट जनरेटेड लिख के आ जाएगा। यहीं पर आपको ऑप्शन मिल जाता है केवाईसी करने का, तो यहीं से आप लोग ई केवाईसी को कंप्लीट करके एक न्यू आयुष्मान कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोगों को सिंपली से ई केवाईसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद में आपके आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट यहाँ पर आ जाएंगे। वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरह से कंसेंट पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपको इस वाले बॉक्स पर टिक लगाना है और अलाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपने इस पोर्टल में जिस भी मोबाइल नंबर के माध्यम से लॉगिन किया है तो उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी यहाँ पर आपको फिल करना है और एक ओटीपी आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है तो इस मोबाइल नंबर पर सेंड किया जाएगा, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो हमने यहाँ पर दोनों ही ओटीपी फिल कर दिए। इसके बाद आपको ऑथेंटिकेट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके सामने सभी फैमिली मेंबर्स के नेम आ जाएंगे। अब जिसका भी आयुष्मान कार्ड आपको अप्लाई करना है उसे सिलेक्ट कर लेना है और सिलेक्ट करने के बाद नीचे की साइड में आएंगे, दोबारा से आप लोगों को ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा, जिसमें कि यहाँ पर आधार ओटीपी का ऑप्शन मिल जाता है, फिंगरप्रिंट और आयरिस स्कैन। तो हम यहाँ पर आधार ओटीपी वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट आ जाएंगे। वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। कुछ इस तरह से टर्म्स एंड कंडीशंस का पेज आ जाएगा, इन्हें आपको एक्सेप्ट करना है और अलाउ वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक बार फिर से ओटीपी सेंड किया जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पर आपको फिल करना है। और इसके बाद में जिस भी मोबाइल नंबर से आपने लॉगिन किया है तो उस मोबाइल नंबर पर भी एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो वो ओटीपी आप लोगों को यहाँ पर फिल कर देना है।
और इसके बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हो उस व्यक्ति की पूरी डिटेल आ जाएगी, यहाँ पर एक फोटोग्राफ आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पर अभी आप जो फोटो देख रहे हैं ये आपके आधार कार्ड वाला फोटो है और अब आपको यहाँ पर एक और फोटो भी कैप्चर करना पड़ेगा। तो फोटो को कैप्चर करने के लिए कैप्चर फोटो वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर परमिशन को अलाउ कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आप लोग देख सकते हो फोटो यहाँ पर मैच हो चुका है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। और इसके बाद आपको यहाँ पर कुछ नीचे की साइड में आना है। अब यहाँ पर आपको कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन को फिलअप करना है, जैसे कि सबसे पहले पूछा जा रहा है do you have mobile number, तो हमारे पास मोबाइल नंबर है तो यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। और इसके बाद आप लोग जिसका भी आयुष्मान कार्ड बनाना चाहते हैं उस व्यक्ति का यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है।
मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। अब जैसे ही क्लिक करेंगे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। इसके बाद ईयर ऑफ डेट वाले ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है और इसके बाद आपको यहाँ पर रिलेशन सिलेक्ट करना है। बाद यहाँ पर पिन कोड आपको एंटर करना है। इसके बाद स्टेट पहले से ही फिल रहेगी, डिस्ट्रिक्ट भी फिल रहेगी। और इसके बाद आपको यहाँ पर यह सिलेक्ट करना है कि आप रूरल एरिया में बिलोंग करते हैं या फिर अर्बन। के बाद अगर आप रूरल सिलेक्ट करेंगे तो आपको सब डिस्ट्रिक्ट यानी कि आपको अपनी तहसील का नाम यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद अब आपको यहाँ पर अपने विलेज का नाम सिलेक्ट कर लेना है और आपको सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पर लिख के आ जाएगा the request for adding new member has been send for processing and reference ID is. यहाँ पर आपको एक रेफरेंस आईडी मिल जाएगी और इसके बाद आप इसका स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। इसके बाद जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हो न्यू मेंबर के लिए मैंने रिक्वेस्ट को डाल दिया है और अभी आप लोग देख सकते हो ये पेंडिंग दिखा रहा है। और इसके बाद जब आप लोग यहाँ पर स्टेटस को चेक करेंगे तो यहाँ पर जैसे ही अप्रूव होगा तो यहाँ पर अप्रूव्ड लिख के आ जाएगा और इसके बाद यहीं से आप लोग इनका आयुष्मान कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं।
सो इस तरह से आप लोग बहुत ही आसानी से ई श्रम कार्ड पोर्टल के माध्यम से एक न्यू आयुष्मान कार्ड घर बैठे ही अप्लाई करके बना सकते हैं।